प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। जितने विद्यार्थी 22 फरवरी को हिंदी का पेपर देने वाले हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि बच्चों इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि 22 फरवरी को हिंदी की कॉपी कैसे लिखें ताकि फुल मार्क्स मिलेगा। और बच्चों एग्जामिनर क्या देखकर कब, क्यों और कैसे फुल मार्क्स देते हैं, सब कुछ मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। और बच्चों इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को यह भी बताने वाला हूं कि बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखते समय ये पांच गलतियां भूल कर भी मत करना, वरना आप फेल भी हो सकते हो। तो सबसे पहले बच्चों मैं आप सभी को यही बताऊंगा कि पांच गलतियां कौन कौन सी है जिनको आपको जानना है और आपको बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखते समय वो गलतियां बिल्कुल भी नहीं दर्शाना है। उसके बाद बच्चों मैं आप सभी को बताऊंगा कि 22 फरवरी को हिंदी कॉपी कैसे लिखना है और कॉपी लिखने का सही तरीका क्या होता है, सब कुछ मैं आप सभी को डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं। और बोर्ड परीक्षा के पेपर में टॉपर कॉपी कैसे लिखते हैं इसका ही मैं आप सभी को तरीका बताने वाला हूं। आज का ये, ये जो हमारा वीडियो होने वाला है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए आप सभी संभल रिक्वेस्ट है इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देख लेना। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर देना। आइए बच्चों सबसे पहले हम ये समझते हैं कि बोर्ड परीक्षा के पेपर में कॉपी को लिखते समय वो पांच गलतियां कौन है जो कि बच्चे अक्सर जाकर के गलत करते हैं। सबसे पहले बच्चों यहाँ पे जो सबसे पहली गलती है ना, जो कि बच्चे दोहराते हैं कि बोर्ड कॉपी का फ्रंट पेज सही से भरना है। आप यहाँ पे देख सकते हो इसी प्रकार से बोर्ड कॉपी का फ्रंट पेज आप सभी को मिलने वाला है। सेम टू सेम इसी प्रकार की हाई स्कूल की कॉपी मिलती है। आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो, देख सकते हो इसी प्रकार से लिखा गया है आप, और यहाँ पे नोटिस भी कर सकते हो कि परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियां शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरना है। बिल्कुल इसी प्रकार से आप सभी को बोर्ड परीक्षा के पेपर में, हाई स्कूल के पेपर में बोर्ड कॉपी का फ्रंट पेज मिलने वाला है। और बच्चे क्या करते हैं, इसमें कुछ ना कुछ जाने अनजाने में गलतियां कर बैठते हैं और बाद में जब उनका रिजल्ट पेंडिंग में हो जाता है तो बहुत रोना स्टार्ट कर देते हैं, पछताना स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले बच्चों क्या करना है, आपको बोर्ड कॉपी का फ्रंट पेज बिल्कुल ही सही से भरना है और एकदम ध्यान से भरना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में, फिर यहाँ पे शब्दों में, फिर यहाँ पे विषय का नाम, फिर यहाँ पे प्रश्न पत्र का नाम, फिर यहाँ पे कोड का नाम, फिर यहाँ पे परीक्षा का दिन, परीक्षा का तिथि, पाली और अंत में सेंटर का नाम। इस सभी चीजों को बढ़िया से ध्यान से भरना है। और बच्चों जो दूसरी गलती है ना, बच्चे अब इसको भी दर्शाते हैं और कर जाते हैं कि ओएमआर आंसर शीट बिल्कुल भी ध्यान से भरना। बच्चों अब की बार 2024 वाले बोर्ड के पेपर में बिल्कुल इसी प्रकार से आप सभी को हिंदी वाले पेपर में ओएमआर आंसर शीट दिया जाएगा, इसको भी ध्यान से भरना।
जिला कोड नाम, सेंटर कोड, अनुक्रमांक, विषय कोड नाम, प्रश्न पत्र, और यहाँ पे देखो अंत में भी ये करना है और अंत में अपना साइन वगैरह करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। कक्ष निरीक्षक का भी साइन होना बिल्कुल भी जरूरी है। इन सभी बातों को ध्यान में रख करके पूरा काम ध्यान से भरना है। और बच्चों वीडियो को मैं अभी इसमें बताऊंगा कि किस प्रकार से कॉपी को लिखना है। और बच्चों दो तीसरी गलती बच्चे करते हैं, उचित पेन का प्रयोग बिल्कुल भी आप सभी करना है। उचित पेन क्या होता है, सबसे पहले बच्चों ध्यान से समझो। बोर्ड परीक्षा की कॉपी को हल करते समय, लिखते समय आप सभी को दो ही कलर का इस्तेमाल करना है, एक तो ब्लू पेन का और दूसरा ब्लैक पेन का। आप इस प्रकार के स्केच यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो हेडिंग को डालने के लिए, और यहाँ उत्तर को लिखने के लिए आप तीनों में से किसी भी पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि बच्चों मैं आपसे पूरा डिटेल में बताऊंगा, एक एक क्वेश्चन के बारे में पूरा डिस्कस करने वाला हूं। वीडियो थोड़ी सी लंबी बनेगी लेकिन जानदार बनने वाली है। तो बच्चों करना क्या है, आप सभी को एकदम बढ़िया यानी कि उचित पेन का प्रयोग करना है। अच्छा उचित पेन में क्या आएगा, सबसे पहले बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हो रोरिटो ये लिखा गया ना फोनिक्स का, इस प्रकार से आप यहाँ पे ब्लू पेन इस्तेमाल कर सकते हैं। और हेडिंग को डालने के लिए बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर आप ये बता दो कि आप जी कौन सा पेन से हेडिंग डालते हो, तो भैया मैं इसी स्केच का इस्तेमाल करता हूँ, इसी स्केच से सारे हेडिंग को मैंने यहाँ पर रखता हूँ और लिखता हूँ, ठीक ना। तो बच्चों आप सभी को समझ में आ गया किस पेन का इस्तेमाल करना है, मैंने बहुत ही बढ़िया समझा दिया। और बच्चों जो चौथी गलती बच्चे बोर्ड के पेपर में करके आते हैं, ये वाली गलती भैया देखो, जब भी आपको बोर्ड कॉपी मिले उस पर क्या करना है, बोर्ड कॉपी को स्वच्छ एवं सुंदर बढ़िया से अक्षर के साथ लिखना है, जितना बढ़िया हो सके राइटिंग बना करके लिखना है, तभी जाकर के फुल मार्क्स मिलता है। अगर आप अगर कॉपी को बढ़िया से नहीं लिखोगे, सजा करके नहीं लिखोगे, तो कहीं ना कहीं गलतियां कर जाओगे और टॉपर बनने से आप भी चूक सकते हो। और बच्चों अंत में जो पांचवी गलती है ना, बहुत सारे बच्चे यही गलती करते हैं, वो साल भर तो पढ़ते नहीं है, लेकिन अंत में जब उनका पेपर आता है तो पढ़ाई स्टार्ट करते हैं, मॉडल पेपर को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, और बोर्ड में जो उनको क्वेश्चन का जवाब नहीं पता होता है तो करते क्या है, माफी मांगना स्टार्ट कर देते हैं, धमकी भी देना स्टार्ट कर देते हैं, और अंत में कसम वगैरह भी लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो बच्चों माफी, धमकी, कसम जैसी बातें बिल्कुल भी आपको बोर्ड के कॉपी में नहीं लिखना है। अगर ऐसा अगर आप करते हैं तो भैया आपके ऊपर एफआईआर भी हो सकता है और साथ में आपका जो कॉपी है उस कॉपी को निरस्त भी किया जा सकता है। तो बच्चों इस प्रकार से आप सभी को बोर्ड परीक्षा के पेपर में पांच गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप पांचों गलतियों में से कोई एक भी गलती करते हो तो आपकी कॉपी बोर्ड में नहीं जाएगी और यहीं पे सेंटर में ही निरस्त हो जाएगी, ठीक ना। इस प्रकार से आप सभी को ध्यान में रखना है। अब बच्चों आइए समझते हैं कि 22 फरवरी वाले पेपर में हिंदी की कॉपी कैसे लिखना है ताकि फुल मार्क्स मिलेगा। तो बच्चों मैंने आप सभी को इस पूरे टॉपिक को समझाने के लिए मैंने यहाँ पे एक टॉपर के द्वारा लिखी गई एक बोर्ड कॉपी ले रखा है और यहाँ पे इसका पेपर, ठीक ना, इस पूरा पेपर के साथ समझाऊंगा कि बोर्ड कॉपी लिखने के लिए किस प्रकार से आप सभी को सारी की सारी बातों को ध्यान में रखना है। सबसे पहले बच्चों यहाँ पे देखो जो आपका पेपर मिलता है ना, इसी प्रकार से आप दो का बोर्ड पेपर मिलने वाला है। सबसे पहले जैसे ही पेपर मिलेगा अपना यहाँ पे अनुक्रमांक लिख देना और मैं एडमिट कार्ड से मैच करा करके उसके बाद अपना यहाँ पे नाम लिख देना। इतना करने के बाद बच्चों इस पूरे पेपर को हल करने के लिए आपके पास समय रहेंगे तीन घंटा पंद्रह मिनट। सबसे पहले फटाफट निर्देश को पढ़ लेना है और निर्देश को पढ़ने के बाद करना क्या बच्चों, यहाँ पे खंड अ के सारे प्रश्नों को ओएमआर आंसर शीट पे हल कर देना है। इतना तो कर ही जाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बच्चों को दिक्कत इसमें आता है खंड ब वाले सोल्यूशन में, ठीक है। यहाँ पे देखो जब का खंड ब आता है इसमें बहुत सारे बच्चों को दिक्कत रहता है। तो भैया ये वीडियो देखने के बाद आप सभी का दिक्कत एक परसेंट भी नहीं होगा और बोर्ड का टॉपर बन सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन को पढ़ो, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और यहाँ पे देखो आपके पास कॉपी में यहाँ पे पेपर में दो गद्यांश पूछा गया, दोनों में से किसी एक गद्यांश को हल करना है, दोनों को नहीं हल करना है। तो करना क्या बच्चों, या तो आप इसको करो या तो आप इसको करो, दोनों में से किसी एक को हल करना है। तो बच्चों हम यहाँ पे हल करके दिखाएंगे कि काशी के उत्तर में धर्म चक्र विहार मौर्य और गुप्त सम्राटों की कृति खंडहर था, ठीक ना। तो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को बोर्ड कॉपी में कैसे लिखना है, सबसे पहले करना क्या है, सबसे पहले बच्चों यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे हेडिंग डालने के लिए इस दोनों स्केच में से किसी भी स्केच का इस्तेमाल कर सकते हो, पूरा मान्य है। तो मैंने यहाँ पे हल किया है इस ब्लैक पेन से, ठीक ना, ब्लैक वाले स्केच से। तो सबसे पहले हेडिंग डालना है खंड ब, यहाँ पे लिखेंगे वर्णनात्मक प्रश्न। इतना करने के बाद आ जाओ यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या 21 यहाँ पे लिख दो। और यहाँ बच्चों यहाँ पे एक संकेत लिख दो, काशी के उत्तर में शुरू का दो तीन शब्द लिख दो और अंत का दो तीन शब्द लिख दो, पाठ कर रही थी, ये एक संकेत लिख दो, एग्जामिनर को पूरा समझ में आ जाएगा कि आपने किस वाले पैसेज को हल किया है। उसके बाद यहाँ पे देखो क्वेश्चन पे आ जाओ, क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, सबसे पहले आपको उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है। तो संदर्भ में बच्चों दो बातें लिखी जाती है। अच्छा कैसे लिखेंगे कॉपी में, इसमें लिखेंगे संदर्भ हेडिंग लगाएंगे, लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित ममता नामक कहानी से उद्धृत है, इसके लेखक श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो बच्चों इसी ढंग से आप सभी को बोर्ड कॉपी में संदर्भ लिखना है और साथ में व्याख्या कैसे करेंगे, तो व्याख्या देखो यहां से लेकर के यहां तक करना है, ठीक ना। भंग चूड़ा से लेकर के शीतल कर रही थी, यहां से लेकर के यहां तक इसका अर्थ लिखना है। तो बिल्कुल आप सभी को क्या करना भैया, आप सभी को इसी वाले ब्लैक पेन से हेडिंग लगाना है, रेखांकित अंश की व्याख्या। इतना करने के बाद अब यहाँ पे देखो इस पेन का इस्तेमाल करो और यहाँ पे लिखो इन भवनों के शिखर टूट चुके थे, खंडहरों की दीवारों पर घास फूस वगैरह। इस प्रकार से आप सभी को कॉपी को हल करना है, लिखना है। आ गया समझ में? चलो आगे बढ़ जाते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है 22 नंबर क्वेश्चन है, इसी प्रकार से, इसी प्रकार से आता है, लेकिन वो का वो क्या आता है, आप सभी का पद्यांश आता है। यहाँ पे देखो पद्यांश कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए, ठीक ना।
या तो आप इसको करो या तो आप इसको करो, तो दोनों में से किसी एक को हल करना है। तो मैं यहाँ पे हल करके दिखाऊंगा धूरी भरे अति शोभित श्यामजू, इस वाले का हम यहाँ पे हल करेंगे। सबसे पहले करना क्या है, प्रश्नोत्तर संख्या 22 इसमें लगाना है और यहाँ पे क्या करेंगे, ब्लैक पेन से हेडिंग लगाना है, यहाँ पे संकेत देना है कि धूरी भरे दो तीन शब्द शुरू का लिख दो और अंत में माखन रोटी। यहाँ पे लिख देने से क्या फायदा होगा, एग्जामिनर को आपको कॉपी पढ़ने में आसानी होगी। इससे क्या होगा, आपके नंबर कटने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। इसमें भी सेम से वही वाला करना है, संदर्भ लिखना है। तो जो भी बात आप सभी को हाईलाइट करना है, डार्क करना है, तो आप यहाँ पे ब्लैक पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्लैक स्केच का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि इस प्रकार से किया गया है कि प्रस्तुत पद्य रसखान कवि के द्वारा रचित सुजान रसखान से हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित समय नामक पाठ से लिया गया है या शीर्षक से लिया गया है। इस प्रकार से संदर्भ हो गया, व्याख्या कर दोगे इसी पेन से, मैंने जो मैंने आपको बताया था इसी वाले पेन का इस्तेमाल करना है। बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर आप किस पेन का इस्तेमाल करते हैं, किस मार्कर का इस्तेमाल करते हैं, तो लो भैया आज के वीडियो के माध्यम से मैंने बता ही दिया कि किस पेन का हमने इस्तेमाल करता है, ठीक ना। अब चलिए बच्चों अगला जो हमारा क्वेश्चन आता है ना वो तेईस नंबर क्वेश्चन। देखो इसी प्रकार से क्वेश्चन आएगा कि दिए गए गद्यांश संस्कृत गद्यांशों में से किसी का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करिए। इसी प्रकार से बोर्ड का पेपर भी आएगा और इसी प्रकार से आप सभी को हल भी करना होगा, ठीक ना। तो ये वाला करो, नहीं तो आगे वाला करो, ये वाला भी कर सकते हो, भारतीय संस्कृति वाला भी कर सकते हो। तो दोनों में से कोई एक करना आप सभी को। भारतीय संस्कृति वाला मैं यहाँ पे करके बता दे रहा हूँ। इसी प्रकार से प्रश्नोत्तर संख्या ट्वेंटी थ्री, इसमें भी सेम से वही वाला प्रोसेस अपनाओ, शुरू का दो तीन शब्द, अंत का दो तीन शब्द यहाँ पे लिख दोगे, काम हो जाएगा। संदर्भ में क्या लिखोगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के खंड संस्कृत खंड में संकलित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। इस प्रकार से। और यहाँ पे हिंदी में अनुवाद करने के लिए यहाँ पे हिंदी अनुवाद जो शब्द लिखा गया है इसी ब्लैक पेन का इस्तेमाल करना है। और यहाँ पे ये जो ही बात है यहाँ पे आंसर लिखा गया है इस पेन से लिखा गया है, तो आपको बिल्कुल इसी प्रकार के पेन का इस्तेमाल करना है, या आप इस वाले पेन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो मार्केट में विन है ना, ये आपको विन एक्स टेन आसानी से इजीली अवेलेबल है। इस पेन को भी आप खरीद करके इस वाले पेन से भी आप यहाँ पे आंसर को हल कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। अब बच्चों जो अगला हमारा क्वेश्चन आता है वो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ पे देख सकते हो ये वाला क्वेश्चन जो 24 नंबर क्वेश्चन पूछा गया कि दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करिए। तो संस्कृत गद्यांश करने के बाद पंद्रह वाला क्वेश्चन आता है, ये भी क्वेश्चन पांच नंबर का पूछा जाता है। तो इस वाला हम क्वेश्चन का जवाब कैसे हल करेंगे जरा यहाँ पे समझिएगा, ठीक ना। बिल्कुल इसी प्रकार से टॉपर भी बोर्ड कॉपी में हल करते हैं और कॉपियां बिल्कुल इसी प्रकार से लिखते हैं। बढ़िया से जहां पर जरूरत पड़े वहां पर आपको ब्लैक पेन का इस्तेमाल करना है। जैसे यहाँ पे देखो संदर्भ यहाँ पे मैंने बढ़िया से लिखा है और यहाँ पे जीवन सूत्र ये चैप्टर का नाम है तो मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है। इस प्रकार से यहाँ पे अनुवाद को मैंने हाईलाइट किया हुआ है ताकि एग्जामिनर को समझने में कोई दिक्कत ना हो, कोई परेशानी ना हो। उसके बाद यहाँ पे बच्चों देखो ये जीवन परिचय वाली जो भी टॉपिक है ना, बोर्ड परीक्षा के पेपर में पांच नंबर कवि का और पांच नंबर लेखक का, ये तो लेखक है और यहाँ पे देखोगे ये महादेव वर्मा ये कवि है, तो पांच नंबर कवि का और पांच नंबर लेखक का। तो कवि का और लेखक का जीवन परिचय लिखते समय सबसे पहले यहाँ पे एक डायग्राम छोटे संक्षिप्त में जीवन परिचय उनका लिखना जरूर नाम, जन्म, जन्मस्थान, पिता, माता और यहाँ पे मृत्यु और रचना का नाम यहाँ पे लिख देना। इतना करने के बाद यहाँ पे जिस भी लेखक का जीवन परिचय लिख रहे हो उनका यहाँ पे ब्लैक पेन से हेडिंग लगा लो। फिर यहाँ पे जीवन परिचय को भी हेडिंग लगा करके जो भी सन वगैरह है ना, जो भी स्थान वगैरह है, ठीक ना, या जो भी उनका नाम, पिता का नाम, माता का नाम है, ठीक ना, जो भी उनका जन्म है, मृत्यु है, उनको बढ़िया से हाईलाइट कर देना। इससे क्या होगा, एग्जामिनर को पढ़ने में बहुत ही आसानी होगी और नंबर देने में कोई कंजूसी नहीं करेगा, पूरा का पूरा नंबर देगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप सभी का आइडिया अपनाना है कवि का जीवन परिचय लिखने के लिए। बिल्कुल इसी आइडिया के साथ आप सभी को यहाँ पे संक्षिप्त में जीवन परिचय बना लो और यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में लिख दो, एक रचना का नाम लिख दो, पूरा का पूरा नंबर यहाँ से मिल जाएगा। इतना करने के बाद बच्चों जो अगला हमारा क्वेश्चन आता है यहाँ पे देखो ये वाला क्वेश्चन, अपनी पाठ्य पुस्तक के आधार पर यहाँ पे कंठस्थ किया हुआ एक श्लोक लिखिए, एक कविता का नाम लिखना है, ठीक ना। कविता भी यहाँ पे आसानी से यहाँ पे देखो प्रश्न उत्तर संख्या 27 डाल करके यहाँ पे सर्वे भवन्तु सुखिनः वाला कविता को यहाँ पे लिख सकते हो। इसी प्रकार से जो 28 नंबर क्वेश्चन आता है ना, यहाँ पे देखो संस्कृत में आंसर देना होगा, तो बिल्कुल इसी ढंग से करना होगा भाई, ठीक ना। और अगला जो हमारा क्वेश्चन आता है ना वो निबंध आता है, और निबंध बोर्ड परीक्षा के पेपर में ये जो टॉपिक है हमेशा 7 नंबर का पूछा जाता है। तो निबंध कैसे लिखना है, बिल्कुल इसी प्रकार से छात्र और अनुशासन पे मैंने यहाँ पे निबंध लिखा हुआ है। सबसे पहले प्रस्तावना का हेडिंग लगाओ, उसके बाद विद्यार्थी और विद्या, अनुशासन का महत्व यहाँ पे देखो इसी प्रकार से लिखना है। और अंत में आ जाओगे यहाँ पे देखो अनुशा-, अनुशासनहीनता के कारण, पारिवारिक कारण, सामाजिक कारण, राजनीतिक कारण, निवारण के उपाय। इसी प्रकार से आप सभी को बोर्ड परीक्षा के पेपर में निबंध भी लिखना है। और बच्चों अब की बार जो आएगा ना आप सभी का बोर्ड परीक्षा के पेपर में एक पत्र लिखने के लिए भी आएगा, तो मैंने ऑलरेडी आप सभी को बता रखा है कि किस प्रकार से पत्र लिखना है, क्या गलतियां नहीं करना है, सब कुछ मैंने ऑलरेडी आप सभी को बता रखा है। तो बच्चों इस प्रकार से अगर आप बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखते हो, कॉपी बोर्ड में भरते हो, ओएमआर आंसर शीट भरते हो, तो भैया आपका एक भी नंबर ना कटेगा और पूरा का पूरा नंबर आप सभी को यहाँ पे मिल जाएगा। तो प्यारे बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर देना। जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।